दोस्तों, ये एक सिंक्रोनाइज मोटर है। ये काफ़ी सारे डिवाइस में लगी रहती है। इसका आरपीएम बहुत कम होता है। ये अदर मोटर के मुकाबले बहुत धीरे स्पीड से चलती है, क्योंकि इसमें बहुत सारे गियर्स लगाए जाते हैं स्पीड को कम करने के लिए, लेकिन इसकी जो पावर है बहुत ही ज़बरदस्त होती है। मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ दिखाना चाहूँगा, इससे कमाल के एक्सपेरिमेंट आप कर सकते हैं। मैं इस वीडियो में आपको कुछ हिंट दे दूंगा, अगर आप एक्सपेरिमेंट करते हैं तो आपको यहाँ पर समझ में आए। देखिए, इस मोटर से, इस मोटर में अगर आप मल्टीमीटर को जोड़ते हैं और मल्टीमीटर को एसी मोड पर रखते हैं तो यहाँ पर इस मोटर की प्रोब को घुमाने पर ये एसी आउटपुट करता है। ये एसी से चलता है लेकिन एसी भी ये आउटपुट करता है। देखिए, मैं इसको घुमा रहा हूँ, देखिए, ये देखिए तीन सौ, साढ़े तीन सौ वोल्ट इसने एसी अभी आउटपुट किया इसकी प्रोब को घुमाने पर। बहुत ही कमाल के इससे एक्सपेरिमेंट किए जा सकते हैं। अब मैं आपको इसको खोल के दिखाऊंगा कि किस तरीके से हम इसमें कुछ मॉडिफिकेशन करके इसको कंटिन्यू चलने वाला बना सकते हैं। यहाँ पर कुछ लॉक इसमें दिए गए हैं, उनको खोलना है और उसके अंदर क्या-क्या है मैं आपको पहले दिखा भी दूंगा इसके अंदर। और एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर इसकी दोनों वायर पे मैं 220 volt इनपुट करता हूं तो ये मोटर चलने लगेगी। ये मोटर 220 volt से चलती भी है और इसको घुमाने पर ये 220 volt आउटपुट भी करती है, जैसे कि मैंने आपको मल्टीमीटर में दिखाया। आउटपुट में बहुत ज़्यादा भी कर रही थी। इससे करंट भी लगता है, अगर आप इसको हाथ से घुमाएं और तार पे आप इसके हाथ अटैच करें तो आपको करंट भी लगेगा। इसमें देखिए कई सारे गियर्स हैं, इन सभी गियर्स को हमने हटाना है। देखिए, अगर आप बाद में गियर अच्छी तरीके से लगाना है तो आपको भी एक चीज़ ध्यान रखना होगा कि ये गियर हमने कहाँ से निकाले थे, क्योंकि यही सबसे मुख्य चीज़ होती है इसमें। वैसे हमें, हमने इसमें गियर दोबारा से लगाने नहीं, क्योंकि इसमें हमने एक अलग से मॉडिफिकेशन करना है। एक भाई ने बोला कि हमें कुछ इसमें एक्सपेरिमेंट करना है तो उस तरीके से बताना, तो इस तरीके से मैंने उसको थोड़ा सा गाइड किया है। तो देखिए, ये मैग्नेट रहता है, मैग्नेट जब इस तरीके से घूमता है तो बाहर वाइंडिंग रहती है, वाइंडिंग में क्या है ना मैग्नेटिक फील्ड बनता है और मैग्नेटिक फील्ड बनने से आउटपुट में आपको एसी मिलता है। अब यहाँ पर मैग्नेट को घुमाने के लिए एक छोटी सी यहाँ पर मोटर का इस्तेमाल करूँगा। ये मोटर हमारी दो तीन चार पाँच वोल्ट से आसानी से चल जाती है। ये इस मैग्नेट को घुमाएगी, जब इस मैग्नेट को घुमाएगी तो आउटपुट में हमें ज़्यादा वोल्ट आउटपुट मिलेगा। पहले तो हम इसको अपने हाथ से मैनुअली इसकी प्रोब को घुमा रहे थे, लेकिन अब इसमें मोटर में इसके मैग्नेट को लगा के अब घुमाएंगे। तो देखिए किस तरीके से पाँच वोल्ट की मोटर से हम 220 volt 230 volt आउटपुट कर सकते हैं। पहले मैं इसकी सेटिंग कर लेता हूँ, इसकी शाफ्ट को किस तरीके से हमने लगाना है। मैं सिर्फ गाइड कर रहा हूँ, आप ऐसा घर पे जब करेंगे, इस मोटर को कहीं पे अच्छी तरीके से फिक्स करेंगे, उसके बाद ही यहाँ पर ये काम कब करेंगे। मेरा काम सिर्फ गाइड करने का है, बाकी एक्सपेरिमेंट्स आपने ही करने हैं।
इससे क्या आप किस चीज़ में आप इस्तेमाल करेंगे वो आप पे डिपेंड करता है। तो इसको फिक्स करने का जो रहता है, मैं एक बार इसकी सेटिंग सही से हो जाए फिर ये आसानी से चलने लगेगा। देखिए, तो देखिए इस तरीके से इसको फिक्स करना होता है। थोड़ा सा और मुझे मशक्क़त करनी पड़ेगी इसे फिक्स करने के लिए। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर नहीं आपने अभी तक लाइक नहीं किया है। वैसे हमारे चैनल पर एक्सपेरिमेंट नहीं किया जाता और ज़्यादातर मेरा रिपेयरिंग का ही काम है। मैं आपको रिपेयरिंग ही ज़्यादा यहाँ पर इसमें सिखा सकता हूँ, लेकिन कभी-कभी डिमांड आती है तो रिपेयरिंग भी यहाँ पर, सॉरी एक्सपेरिमेंट्स भी मैं करता हूँ। तो देखिए कितनी ज़बरदस्त तरीके से मोटर मैग्नेट को घुमा रही है। ध्यान से देखिए, देखिए ये देखिए बहुत ही स्पीड है। एक लिथियम आयन बैटरी से मैं इस मोटर को घुमा रहा हूँ, देखिए ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर एक घुमा रही है। अब ये जो घूम रही है इसको हम इसी जगह पर फिक्स करेंगे और इस मैग्नेट को हम मोटर की मदद से घुमा के इससे मैनुअली हम आउटपुट करवाएंगे। देखिए घूम गई और इसमें हम फिक्स करेंगे। तो आप मल्टीमीटर में देखेंगे अचानक से 200, ये देखिए ये वोल्टेज आउटपुट कंटिन्यू कर रही है, लेकिन इस मोटर को हमने इस जगह पे अच्छी से फिक्स करना होगा, वरना ये मैग्नेट बार बार फंसेगा तो ये दिक्कत हो सकती है। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। देखिए एक कैसे हमने तीन वोल्ट से मोटर को चला के आउटपुट में हमने ए सी 125 130 करीब निकाल लिया है। ये मोटर कॉर्नर पे फंस रही है क्योंकि हमने इसको अभी तक जाम नहीं किया है, वरना ये और भी ज़्यादा वोल्टेज आउटपुट करती। ये कमाल का एक्सपेरिमेंट आप घर पे कर सकते हैं और इसमें जो आउटपुट एसी मिल रही है उसका इस्तेमाल आप कुछ एलईडी बल्ब को चलाने पे या फिर कुछ एलईडी वगैरह को चलाने पे आप कर सकते हैं। इससे इसमें ज़्यादा एम्पियर तो नहीं मिलता है, लेकिन आप कम एम्पियर वाली चीज़ें चला के इससे देखिए एक जनरेटर के रूप में आप इसमें, इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छे से इसको फिक्स करना पड़ेगा आपने। यहाँ पर आ, मैंने सिर्फ आपको गाइड करना था वो कर दिया है। बाकी आप इस वीडियो को लाइक कर देना और कुछ पूछना चाहते हैं तो इससे रिलेटेड आप बिल्कुल पूछ सकते। बाकी इसी तरीके से नई नई वीडियोज़ और नई नई जानकारी आपके साथ शेयर करूँगा और आपको कुछ ना कुछ गाइड करने की हमेशा कोशिश करूँगा। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much and see you tomorrow.